गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के इस स्पेशल क्लास में। टॉपिक चल रहा था दोस्तों आप सभी लोगों के लिए noun, एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका Exam में सवाल पूछा ही जाता है और noun का भी खास से खास हम टॉपिक है दोस्तों आज का जो यहाँ पर लिखा हुआ है that is noun and case. तो आज के सेशन में noun एंड केस पर बनने वाले हर प्रकार के कॉन्सेप्ट्स एंड क्वेश्चंस हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। बहुत मजा आएगा क्योंकि ये सेशन बहुत ही इंफॉर्मेटिव होगा आप सब स्टूडेंट्स के लिए। सो सेशन को आगे बढ़ाएँ दोस्तों, उससे पहले आप लोग वीडियो को शेयर कर दो यार, अभी तक अगर नहीं किया हो तो चलो पहले जल्दी से आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए सो that और भी कैंडिडेट्स यहाँ पे क्लास में जुड़ सके। ठीक है, कर दीजिए साथियों, सब लोग जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा सभी लोग। ठीक है, चलो ओके, सो आगे बढ़ते हैं। So first of all my dear student, जैसा कि आप सबने देखा ये noun टॉपिक है और आज इसकी पांचवी क्लास है, यानी फोर क्लासेस ऑलरेडी हो चुकी है। तो noun जो की जो क्लासेस हो चुकी हैं उसमें हम लोगों ने noun के नंबर के बारे में सीखा, noun एंड नंबर हम लोगों ने सीखा, noun एंड नंबर। दूसरे नंबर पे हम लोगों ने सीखा noun एंड जेंडर साथियों। तीसरे नंबर पे हम लोगों ने सीखा noun के टाइप्स। चौथे नंबर पे noun को कैसे आइडेंटिफाई करें, आइडेंटिफिकेशन हम लोगों ने सीखा। ये सारी चीजें अगर हम देखें तो अभी तक कंप्लीट हो चुकी है। ठीक है, फिर उसके बाद पांचवें नंबर पे noun के स्पेशल कॉन्सेप्ट जिनको हम सिंटैक्स कहते हैं, noun एंड सिंटैक्स, ये भी हमने सीखा। आज हम सीखने वाले noun का छठा concept, that is noun and case. That's also very important. So my dear student, case की शुरुआत करें उससे पहले आपको बता दें कि आपके English में टोटल तीस टॉपिक्स Exam में पूछे जाते हैं। इन्हीं थर्टी टॉपिक्स से आपका ये आपका सिलेबस है, this is your complete syllabus. So आपके जो एग्जाम्स में सवाल पूछे जाएँगे वो इतने से ही पूछे जाने। इन तीस टॉपिक्स में पंद्रह टॉपिक्स आप यहीं पे पढ़ेंगे wifistudy पे, और my dear students बाकी के पंद्रह टॉपिक्स आप पढ़ेंगे एक दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है स्टडी गाइड। स्टडी गाइड पे इसलिए फिफ्टीन, अ, टॉपिक्स पढ़ाए जाएँगे दोस्तों क्योंकि Exam दिसंबर में है और केवल एक जगह की क्लास से आपका पूरा सिलेबस हो ही नहीं पाएगा, तो इसलिए हमने दोनों जगहों पे सेम ही चीज चला दिया है, लेकिन टॉपिक्स अलग रखा है। फाउंडेशन बैच आप यहाँ पे wifistudy पे दो बजे देखते हैं क्लास, और स्टडी गाइड पे सुबह नौ बजे, सुबह नौ बजे, सुबह, शाम को नहीं, सुबह सुबह नौ बजे दोस्तों स्टडी गाइड चैनल पे होती है। ये दोनों जगह की क्लासेस जो बच्चा देखेगा वो पूरा सिलेबस Exam से पहले कर लेगा और पेपर देने जाएगा तो मार्क्स भी फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी लाएगा अपने मेहनत के दम पे। तो ये तीसों टॉपिक्स आपको पूरे पढ़ाए जाएँगे इन दो चैनल्स को मिला के। जरूर से जरूर आप भी Subscribe करें study guide YouTube channel, search कर लीजिएगा दोस्तों, स्टडी गाइड यूट्यूब चैनल भूलिएगा नहीं इसको सब्सक्राइब करना, अदरवाइज सुबह नौ बजे की क्लास मिस हो जाएगी। ये कुछ क्लासेस हमने पढ़ाई है, ये जो रेड कलर वाला है ना थंबनेल, देखो लिखा है अब की बार SSC Exam पर English prelims plus mains, पढ़ना आज से शुरू करें, तो यहां से शुरू करना है। और फिर उसके बाद ये सारे टॉपिक्स टेंस वगैरह पढ़ाए, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस पढ़ाया। अब एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस खत्म हो रहा है कल के क्लास के बाद, और फिर अगला जब मंडे ट्यूसडे को क्लास होगी तो एक नया टॉपिक वहां शुरू होगा, और यहाँ पे भी noun खत्म हो रहा है तो नया टॉपिक शुरू होगा। मेरे प्यारे साथियों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे फ्री बैचेस के अलावा अगर आप पेड बैच का पार्ट बनते हैं, सुबह दस बजे जो मेरा होता है, तो ये सुबह दस बजे का पेड बैच आपके बड़े काम आने वाला है। दस बजे का ये बैच हम आपको English के साथ मैथ्स, रीजनिंग, जीएस सब कुछ प्रोवाइड करेंगे, और टायर वन टायर टू के लिए कोर्स आपको आज खरीदना पड़ेगा, नहीं तो ऑफर खत्म हो जाएगा आज ही। तीस परसेंट का छूट मिल रहा है, तीस सितंबर तक ही ऑफर था और आज है तीस सितंबर, तो ऑफर कुछ घंटे और चलने वाला है, रात बारह बजे तक ये ऑफर है बस। संदीप बारह कोड लगाएं, जिस एग्जाम की तैयारी करते हैं उस एग्जाम का कोर्स खरीद लें, पूरा का पूरा सिलेबस लें, चौबीस महीने का कोर्स परचेज करें, संदीप बारह कोड लिखें और अप्लाई करें, फिर चौबीस पे क्लिक करके पेमेंट करें और ऑल सब्जेक्ट्स पढ़ें जिस भी एग्जाम के लिए आप कोर्स खरीदें। तो चलिए शुरू करते हैं भाइयों, शुरू करते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिए आप लोग जल्दी से, वीडियो को शेयर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं शेयर किया है तो चलिए शेयर कर दीजिए, सब लोग मिलके तुरंत शेयर कर दीजिए बच्चों, तुरंत शेयर कर दीजिए। अभी तक बहुत से बच्चों ने शेयर नहीं किया है, जल्दी से। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, सेशन को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का ये खेला। तो हमारा आज का जो टॉपिक है that is noun and case. तो हम बात करेंगे आज इस पर noun एंड केस क्या होता है। टोटल चार प्रकार के केसेस आपके noun एंड केस में आते हैं। सबसे पहला केस आता है सब्जेक्टिव केस। पहला केस कौन सा है? सब्जेक्टिव केस। दूसरे नंबर पे आपका केस आता है ऑब्जेक्टिव केस। कौन सा केस? Objective case. तीसरे नंबर पे आपका केस आता है दैट इज वोकेटिव केस। कौन सा केस? वोकेटिव केस। और चौथे नंबर पे केस आपका आता है that is possessive case, P O double S E double S I V E, possessive. तो ये कुल मिला के चार प्रकार के केसेस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसमें से भाई दो केसेस के बारे में आप पहले से जानते हो। सब्जेक्टिव केस क्या है? सेंटेंस का noun जब सेंटेंस में सब्जेक्ट बन के आए तो सब्जेक्टिव केस है। ऑब्जेक्टिव केस क्या है? सेंटेंस का noun जब सेंटेंस में ऑब्जेक्ट बन के आए तो ऑब्जेक्टिव केस है। एग्जाम्पल के तौर पे एग्जाम्पल के तौर पे, अरे भाई कुछ क्वेश्चंस करने थे क्या, चलो लास्ट में कर लेंगे उसको। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको लेके चलता हूं यहां पे noun एंड केस यहां शुरू है, वो कल वाले पांच क्वेश्चन रह गए थे ना, वो उसको बाद में पढ़ा दूंगा। सो एग्जाम्पल के तौर पे मेरे प्यारे बच्चों, जैसे, जैसे मैंने कहा आप सभी लोगों के लिए, रोहन हेल्प्ड, रोहन हेल्प्ड नेहा, रोहन ने नेहा की मदद करी। तो आप देखिए दोनों noun है, है ना। इस जगह पर ये रोहन सब्जेक्ट की जगह पर बैठा है, तो ये आपका सब्जेक्टिव केस है, सब J E C T I V E, subjective case है साथियों। और ये नेहा यहाँ पे वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट बन के बैठी है, तो ये आपका ऑब्जेक्टिव केस हुआ। तो आप सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव से ऑलरेडी परिचित हो, ये कोई नया नहीं है। Subjective objective is not new. जो नया है वो आपके बाकी के जो दो हैं उसके बारे में जान लीजिए, जरूरी है। तीसरे नंबर पे आता है प्यारे बच्चों, दैट इज वोकेटिव केस। ये वोकेटिव केस क्या होता है? T I V E, vocative case का noun क्या होता है? देखिए वोकेटिव का एक्चुअली मतलब होता है जब कभी भी आप किसी इंसान से कोई बात कह रहे हैं, कोई शब्द से पुकार कर, जैसे मान लीजिए आपने किसी से कहा रोहन कहां जा रहे हो, Rohan where are you going. आप ध्यान से देखिए तो आपने जब ये लाइन बोली तो इस लाइन को बोलने से पहले आपने उसको रोहन नाम से बुलाया, उसको आपने रोहन नाम से बुलाया। जब आप किसी भी लाइन को बोलने से पहले किसी शब्द से किसी को पुकारते हैं तो वो शब्द आपका वोकेटिव केस का noun होता है, अगर वो noun है तो। राइट एवरीबॉडी? तो यहां पर Rohan where are you going में रोहन आपका noun है। संतोष आज कहां, आज क्या कर रहे हो, आज आज शाम को क्या कर रहे हो, तो संतोष आज शाम को क्या कर रहे हो, मतलब संतोष शब्द आपका वोकेटिव केस का noun है। ऐसे बहुत सारी चीजें बनेंगे। अब आप एक सवाल पूछोगे संदीप सर इसकी जरूरत कहां पड़ेगी? पड़ेगी, पता है कहां पड़ेगी? नरेशन में, N A double R A T I O N. जब आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ाऊंगा ना, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट में एक पॉइंट है जहां पे वोकेटिव केस के noun की जरूरत पड़ती है, और वो जरूरत पड़ती है क्या है, कैसे है, रिपोर्टिंग वर्ब में कैसे इसकी क्या मदद मिलेगी, वो मैं आपको वहां पे सिखाऊंगा। लेकिन अभी आप जानो वोकेटिव केस क्या है। जो शब्द से पुकार कर किसी को आप लाइन बोल जाते हो, वो शब्द आपका वोकेटिव केस का noun होता है। ठीक है, तो ये आसान तरीका है। किताबी भाषा में जाओगे लंबी चौड़ी डेफिनेशन रट के समझते रह जाएंगे। सिंपल भाषा में बस इतना जान लो, एग्जाम में ये आएगा तो आप निकाल ले जाओगे। ठीक है, तो हमने यहाँ पे वोकेटिव केस के बारे में जाना। अब इसके बारे, इसके बाद आती है बात दोस्तों, वोकेटिव केस के noun के बाद आता है अंतिम noun जिस पर आज का पूरा सेशन है, that is P O double S E double S I V E, possessive ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पजेसिव केस। पजेसिव केस क्या होता है? ऐसे nouns जो पजेशन के लिए इस्तेमाल किए जाएं, ऐसा तरीका जो पजेशन के लिए बनाया जाए उसको हम पजेसिव केस कहते हैं। पजेशन का मतलब एक प्रकार से ओनरशिप आप कह सकते हैं, मतलब आप एक प्रकार से मालिकाना हक, जब मालिकाना चीज हो जाती है तो आप उसको पजेशन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपने कहा, देखो पजेशन शो करने के जनरली दो तीन तरीके होते हैं। एक तरीका आप प्रोनाउन का जानते हो, जैसे आपने कहा my car, तो यहां पर ये माय शब्द कार पर पजेशन दर्शाने के लिए आ रहा है ना, my car में मेरी कार, तो कार पे पजेशन दर्शा रहे हैं आप। अगर आप माय की जगह your car कहते हैं तो कार पर पजेशन किसी और का हो जा रहा है। तो ये एक तरीका है पजेशन शो करने का, ये एक तरीका है। उसी प्रकार से पजेशन शो करने का दूसरा तरीका आप पजेसिव केस में पढ़ेंगे, ठीक। दूसरा तरीका आप कहां पढ़ेंगे? पजेसिव केस में पढ़ेंगे। कहां पढ़ेंगे? पजेसिव केस में पढ़ेंगे। तो आज मैं आपको पजेसिव केस पूरा पढ़ाने वाला हूं। प्लीज यार लाइक करके शेयर कर दो जल्दी से, प्लीज लाइक करके शेयर कर दो। और मेरे बच्चों, अगर जिन बच्चों ने कोर्स लेना है पूरा पढ़ने के लिए, English, maths, reasoning, GS, computer, tier one plus tier two and you know notes वगैरह भी चाहिए आपको, सारे एजुकेटर्स की डाउट्स पूछने का platform भी चाहिए, तो आप Subscription ले लीजिएगा कोड SANDEEP12 लगा के, और लिंक पिन करवा दिया गया है। आज ऑफर का अंतिम दिन है, इसलिए आज मैंने Subscription वाला लिंक पिन करवाया है। चलिए, सो यहां तक हम लोगों ने देखा। इसके बाद बारी आती है दोस्तों, हम बात करते हैं कि हम पजेसिव केस noun में कैसे पढ़ते हैं। एक्चुअली ये पजेशन शो करने के लिए हम जैसे इस टाइप से सेंटेंसेस लिखते हैं ना कि राम की कार, तो हम लिखते हैं राम्स कार। पढ़ा होगा आप लोगों ने, कोई ऐसा नहीं कि पहली बार ऐसी चीजें आप सुन रहे हैं कि हम पजेशन के लिए एपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल करते हैं, पढ़ा है ना। इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहां पर कई प्रकार के पजेशंस होते हैं। जैसे सबसे पहला पजेशन, पजेशन दो प्रकार की चीजों को बनेगा। देखो मैं इससे समझाता हूं। जैसे राम्स कार का मतलब होता है राम की car, Ram's car is black. Suppose मैं ये लिख दूं तो आप सेंटेंस कहोगे कि राम की कार काली है, ठीक है। अब इस सेंटेंस में अगर आप ध्यान से देखो तो राम्स कार, राम की कार लिखा हुआ है, यानी कि यहां पर राम कार का मालिक हुआ, समझना ये इस चीज का मालिक हुआ। तो ऐसे केसेस में जो मालिक होता है वो एपोस्ट्रोफी एस के पहले लिखा होता है और जिस वस्तु का वो मालिक होता है वो एपोस्ट्रोफी एस के बाद लिखा होता है। हिंदी में की शब्द लिखते हैं इस एपोस्ट्रोफी के लिए। तो मेरे प्यारे साथियों, इस केस में एक बात याद रखना, पूरे पजेसिव केस में ये जो एपोस्ट्रोफी एस लगा के हम इधर साइड और इधर साइड में एक तरफ मालिक और दूसरी तरफ जिसका मालिक वो लिखते हैं, पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये दोनों शब्द आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच में हमेशा noun होने चाहिए, दूसरा कुछ नहीं होना चाहिए। पहली बात, केवल noun होना चाहिए। एपोस्ट्रोफी एस के लेफ्ट वाला noun, एपोस्ट्रोफी एस के राइट वाला noun. एपोस्ट्रोफी एस जिस शब्द से चिपकता है वो केवल noun होना चाहिए। बहुत बार मैंने एडजेक्टिव के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ देखा, और अगर वो ऐसा आपको दिख जाए तो आप आँख बंद करके उसको टिक कर देना, वो एरर है, वो कभी नहीं होना। तो राम्स कार में यहां पर आप देखिए, पहला बेसिक फॉर्मूला आपको याद रखना है कि यहां पर दो चीजें होंगी, एक एपोस्ट्रोफी एस के पहले, एक बाद में। दूसरा, जो पहले लिखा होगा वो मालिक होगा, जैसे यहां राम मालिक है, और जो बाद में लिखा होगा वो आपका मालिक नहीं होगा बल्कि उसका मालिक होगा। तीसरा कि यहां पे आपका जो मालिक है, जैसे राम कार लिखा तो राम की कार, राम की कार यानी जो मालिक है, अगर आप लिखते हैं राम की कार तो यहां पर आपका मालिक राम हुआ। लेकिन अगर आप लिखते हैं आ, आ, कार का दरवाजा बंद करो, कार का दरवाजा बंद करो, तो मेरे प्यारे साथियों अब यहां पर दरवाजे का मालिक कार है। किसका दरवाजा? जैसे राम की कार तो कार का मालिक राम, कार का दरवाजा तो दरवाजे का मालिक कार। तो इन केसेस में आप ध्यान से देखो तो ये राम आपका सजीव है, लिविंग है, इसमें जान है, लेकिन कार में कोई जान नहीं है, ये निर्जीव है, ये नॉन लिविंग है। समझ रहे हैं ये क्या है? ये आपकी, तो मैं ये चीज इसलिए समझा रहा हूं कि आपका जो, जो मालिक है ना, पोजीशन शो करने में दो प्रकार के टकराएंगे, कभी लिविंग मालिक होगा, कभी नॉन लिविंग मालिक होगा। राम की कार तो राम मालिक, नेहा का भाई तो नेहा मालिक, है ना, रोहन का बेटा तो रोहन मालिक। समझ रहे हो ऐसे कंस्ट्रक्शन में। लेकिन निर्जीव में जैसे पंखे की पत्तियां तो पंखे की ब्लेड्स, पंखा मालिक है, है ना। उसके बाद आपने कहा टी शर्ट की बटन, तो बटन पर टी शर्ट का हक है, तो टी शर्ट नॉन लिविंग हुआ, पंखा नॉन लिविंग हुआ। पेन की कैप, तो यहां पर जो कैप का मालिक पेन है, पेन नॉन लिविंग हुआ। तो कहने का मतलब जो मालिक है वो लिविंग और नॉन लिविंग दो प्रकार के होंगे और दोनों के पोजीशंस अलग-अलग बनते हैं दोस्तों। समझ रहे हैं? जो मालिक है वो दो प्रकार के होंगे और दोनों के पोजीशंस अलग-अलग बनते हैं। तो मैं पहले आपको बताऊंगा जब मालिक आपका लिविंग है, जब मालिक आपका क्या है, जब मालिक आपका, जब मालिक आपका क्या है, लिविंग है, जब मालिक आपका लिविंग है तो पोजेशन कैसे शो करेंगे, सुनते चलिएगा। सबसे पहला, कई प्रकार के आएंगे। पहला पोजेशन है सिंपल पोजेशन। हम इसको सिंपल पोजेशन इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बड़ा सिंपल है। जो एग्जांपल लिखा था वही वाला, हमने कहा राम्स कार, तो राम की कार, रोहन्स ब्रदर यानी रोहन, रोहन्स ब्रदर, रोहन का भाई। तो आप सिंपल पोजेशन उसको कहते हैं जिसमें कोई एक आदमी किसी noun को पजेस कर रहा हो, वो माल किसी कोई भी चीज हो सकती है, इधर वाला, इधर वाला लिविंग होना चाहिए, हम उसके साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा के उस पोजेशन को बना लेते हैं, ठीक है। इसलिए राम्स कार हो गया, रोहन्स ब्रदर हो गया, एपोस्ट्रोफी एस से हम दोनों को बना के बैठ गए। दूसरी बात आती है, हम इसी को, हम इसी कंस्ट्रक्शन को, हम इसी कंस्ट्रक्शन को प्रेपोजिशन ऑफ से भी बना सकते हैं। राम्स कार को द कार ऑफ राम भी लिख सकते हैं, द कार ऑफ रोहन्स ब्रदर को द ब्रदर ऑफ रोहन भी लिख सकते हैं। समझ रहे हैं? मतलब हम यहां पे पोजेशन चाहे ऑफ से बनाएं चाहे एपोस्ट्रोफी एस से बनाएं, हम इस तरीके से बना लेते हैं, ठीक। इसी सिंपल पोजेशन में एक और बात आपको जाननी जरूरी है। मैंने अभी सिंपल पोजेशन एपोस्ट्रोफी एस से बनवाया, जैसे एग्जांपल मैंने लिखा यहां पर राम्स कार लिखवाया, लेकिन कभी-कभी पोजेशन केवल एपोस्ट्रोफी से भी बनता है, इसके बारे में जान लीजिए। आप देखो एक एग्जांपल है जैसे बॉयज हॉस्टल, बॉयज हॉस्टल, इसमें पता है क्या है मेरे प्यारे साथियों, यहां पर एक बात ध्यान से देखिए, पहले वाले में एपोस्ट्रोफी एस लगा, नीचे वाले में केवल एपोस्ट्रोफी लगा, एस नहीं लगा। क्यों? कहते हैं जब एपोस्ट्रोफी के पहले वाला लेटर पहले से ही एस का साउंड पैदा कर दे, जरूरी नहीं कि एस ही लिखा हो, कभी-कभी सी को भी हम सा पढ़ते हैं दोस्तों, है ना, और भी बहुत सारी सी ई लिखा होता है, इसको भी हम सा पढ़ लेते हैं। एस का साउंड पैदा कर दे तो एपोस्ट्रोफी के इधर साइड आप एस नहीं लगाएंगे। अगर इधर साइड एस लिखा है तो उधर साइड एस नहीं लगाएंगे। यहां पर देखिए एपोस्ट्रोफी के इधर साइड मां का साउंड आ रहा था जो कि एस नहीं है, तो उधर साइड एस लग गया। लेकिन इसमें इधर साइड एपोस्ट्रोफी के सा का साउंड आ रहा है, बॉयज सा आया सा आया, तो उधर साइड एस नहीं लगेगा, एक ही तरफ एस लगाना है। कुछ किताबों में क्या लिख देते हैं कि सिंगुलर हो तो लगा दो, प्लूरल हो तो ना लगाओ, गलत लिखते हैं, सरासर गलत है। C H I L D R E N, children, children's day होता है, हम इसके साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा के लिखते हैं। क्यों? क्योंकि चिल्ड्रेन अंत में ना आता है, एस का साउंड नहीं है तो एपोस्ट्रोफी के बाद एस लगेगा, जबकि ये तो प्लूरल है। अगर प्लूरल के साथ केवल एपोस्ट्रोफी लगता तो यहाँ भी लगना चाहिए था, लेकिन नहीं, यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस पूरा लग रहा है, लग रहा है ना। तो ये बात ध्यान रखें कि आप एपोस्ट्रोफी और एपोस्ट्रोफी एस में इस बात का अंतर याद रखें। और बताता हूँ, जैसे आपने कहा for justice, for justice sake, अब आपको इस जगह पर एपोस्ट्रोफी या एपोस्ट्रोफी एस जो भी लगेगा लगाना है। जस्टिस, सा का साउंड आ गया जबकि अंत में ई लिखा हुआ है, सा का साउंड आया, केवल एपोस्ट्रोफी लगेगा, कोई एस नहीं लगेगा इसके साथ। तो ये बात ध्यान रखें कि एपोस्ट्रोफी और एपोस्ट्रोफी एस कब कैसे कहां पे लगाया जाता है मेरे बच्चों। तो ये था आपका सिंपल पोजीशन जो कई तरीके से बनेगा। एपोस्ट्रोफी एस कब लगाना है, एपोस्ट्रोफी कब लगाना है, ऑफ से कब बनाना है, क्या कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, ये सारी बातें आप इन, इन दो पेजेस से अच्छे से आप सीख चुके हैं। सिंपल पोजीशन हुआ। दूसरे पे आइए दोस्तों, सिंपल पोजीशन के बाद आता है ज्वाइंट पोजीशन। ये ज्वाइंट शब्द से आपके दिमाग में किस प्रकार का चित्र बना? हम लोग जैसे बोलते हैं ज्वाइंट अकाउंट खुला लो बैंक में, पति पत्नी ने मिलकर ज्वाइंट अकाउंट खुला लिया, या किसी कंपनी के पार्टनर्स हैं, फैक्ट्री के पार्टनर्स हैं, उन्होंने ज्वाइंट अकाउंट खुला लिया। तो ज्वाइंट शब्द का मतलब होता है आपस में जुड़कर, जुड़कर उस चीज के मालिक होंगे, उसको हम कहते हैं ज्वाइंट अकाउंट, ज्वाइंट ये वो। वैसे ही ज्वाइंट पोजीशन है कि यहाँ पर आप अधिकार होगा लेकिन जुड़कर होगा। इसमें क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए राम एंड गोपाल लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये दोनों के घर में, मतलब ये दोनों मान लो भाई हैं, राम गोपाल भाई हैं, और आप इनके बाद कार लिखते हैं और ये दोनों जो है इस कार के मालिक हैं। राम गोपाल, अरे आपके घर में कार होगी, आप चार भाई दो भाई हो, तो भाई साहब दोनों, वो कार आप दोनों की ही तो है, ऐसे थोड़ी बोल दोगे कि बड़े भैया की कार पापा ने खरीदी है, तो आप तो यही कहोगे ना हमारी कार है। तो मतलब आप दोनों मालिक हो। जब दोनों किसी चीज के मालिक होते हैं, तीन हो तीनों मालिक हो, चार हो चारों मालिक हो, दस नाम लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता, सब नाम लिख दो, सबसे अंतिम वाले के साथ केवल एक एपोस्ट्रोफी एस लगाना। जब केवल एक एपोस्ट्रोफी एस लगता है तो ये पोजीशन हो गए ज्वाइंट, मतलब दोनों जुड़कर इस कार को अधिकार में ले रहे हैं। समझ रहे हैं आप? इसी को जितने भी टाइप के पोजीशन एपोस्ट्रोफी एस से बनते हैं, आप उन सबको ऑफ वाला भी बना सकते हो। आप द कार ऑफ किसका, राम एंड गोपाल, ऑफ वाला तो सबका बन सकता है, जिसका भी आप बनाते हो सबका बन सकता है। क्लियर हो रहा है? सो, मेरे बच्चों ये हो गया हमारा ज्वाइंट पोजीशन। इसी ज्वाइंट पोजीशन से एक अगला पोजीशन तीसरा निकल के आया, that is separate possession.
ये सेपरेट पोजीशन क्या होता है? सेपरेट शब्द से क्या मतलब समझते हैं? सेपरेट का मतलब अलग अलग। ये दोनों भाई जो थे, घर में बंटवारा हो गया, इन्होंने कहा ऐसा है, अब हम सब लोग बांट लेते हैं। दो कार थी घर में, एक राम ने ले ली, एक गोपाल ने ले ली, तो अब दोनों की अपनी अपनी कार है। मतलब अगर जितने नाम लिखे हुए हैं, राम, गोपाल, चंदन, मंदन, जो भी लिखा हुआ है, अगर सबके अपने अपने हो वो अंतिम वाला शब्द, तो एपोस्ट्रोफी एस केवल अंत में नहीं लगेगा बल्कि सब के साथ लगेगा। तो आप सेंटेंस ऐसे लिखेंगे, राम्स कॉमा गोपाल्स कॉमा, मान लो तीसरा नाम, तीन नाम है, तो गोपाल्स एंड रोहन्स। अब ये तीन गाड़ियां हो गई, एक इसके पास, एक इसके पास, एक इसके पास। अब आप लिखना है यहां पे कार्स। मेरे प्यारे बच्चों, ये कंस्ट्रक्शन है सेपरेट पोजीशन का, इसका अपना, इसका अपना और इसका अपना। जब सबके साथ एपोस्ट्रोफी एस लगे तो सबके पास एक एक noun होगा जो अंतिम में लिखा है, और जब केवल अंत वाले के साथ लगाओगे तो सब मालिक हैं उस अकेली या दस ठो चीज लिखी हो, कुछ भी हो उस चीज के। आई बात समझ में? क्लियर हो रहा है बच्चों? समझ में आ रहा है ना? समझते चलिएगा। तो ये कहलाता है आपका सेपरेट पोजीशन, राइट एवरीबॉडी? इसको भी आप एपोस्ट्रोफी एस वाले को ऑफ से बना सकते हो, the cars of Ram Gopal, Ram's Gopal's and Rohan's, सब में एपोस्ट्रोफी एस से ऐसे बन जाएगा। चौथा पॉइंट आता है, एक टर्म आता है double possession, D O U B L E, double possession. और रूल कहता है ये कभी यूज मत करो, never use, never use double possession, ये अलाउ नहीं है। English grammar में डबल पोजीशन अलाउ नहीं है। डबल पोजीशन का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए राम है, तो आपने कहा राम की पत्नी का भाई, राम्स वाइफ्स ब्रदर, राम की पत्नी का भाई इज अ डॉक्टर। राम की पत्नी का भाई मतलब राम का साला, तो आपने लिख दिया राम की पत्नी और पत्नी का भाई, डबल हुआ ना, यहां से यहां, यहां से यहां। ये आपका सेपरेट पोजीशन नहीं है कि गुरुजी अरे दो सबके अपोस्ट्रोफी एस लगा, नहीं, ये वो वाला गेम नहीं है, ये दूसरा है, समझो ना। उसमें क्या है कि सब अंतिम वाले पर मालिक, मालिकाना हक जता रहे। यहां पे क्या है, ये अपने बगल वाला और ये बगल वाला अपने बगल वाला, इसको कहते हैं डबल पोजीशन। और ये सेंटेंस गलत है। ऐसा जब भी मामला फंसे तो सबसे पहले मुख्य noun को उठाइए, दैट इज ब्रदर। तो आपने लिखा द ब्रदर। अब ये ब्रदर किसका है, ऑफ लगा के उसको लिखो। द ब्रदर है राम की वाइफ का, तो the brother of Ram's wife. अब आगे आप लिखो इज आ। तो ये सही तरीका है आपको डबल पोजीशन को शो करने का। डबल पोजीशन एपोस्ट्रोफी एस से नहीं बल्कि एक ऑफ से और दूसरा एपोस्ट्रोफी एस से बनाते हैं। आ रही है बात समझ में? यस और no? Everybody getting this point, yes और नो? डबल पोजीशन का ये बहुत ही खास मुद्दा है, समझ में आ रहा है ना सबको?
समझ में आ रहा है ना सबको? <clears throat> आ रहा है, बहुत अच्छे। तो एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए, स्टडी गाइड यूट्यूब चैनल पे इसकी आधा सिलेबस वहां पे पढ़ाया जाता है। आधा सिलेबस मतलब जो टॉपिक वहां पढ़ाया जा रहा है वो यहां नहीं पढ़ाया जाएगा। तो आप लोग स्टडी गाइड यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए सुबह नौ बजे पंद्रह टॉपिक्स की क्लास वहां पे चल रही है और पंद्रह ही टॉपिक्स यहां पे चलेंगे। टोटल आपका सिलेबस थर्टी टॉपिक्स का है। सो, आपको स्टडी गाइड चैनल का लिंक आप इसी कमेंट बॉक्स में ऊपर देखो लिखा हुआ है, पिन कर दिया गया है wifistudy से कि सब्सक्राइब स्टडी गाइड, है ना। तुरंत क्लिक करो और स्टडी गाइड पे जाके सब्सक्राइब के बटन दबाओ, बेल आइकन दबाओ और ऑल क्लिक करो। सब्सक्राइब की बटन, उसके तुरंत बगल में आ जाएगा बेल आइकन। बेल आइकन दबा दो, बेल आइकन मतलब घंटी जैसा निशान बन जाएगा, तो वो घंटी दबा दो। उसको दबाते ही तुरंत ऑल लिख जाएगा एक बगल में, बस वो ऑल दबा दो। इतना करके आ जाओ। चलो जल्दी से, फिर मैं आगे लेके चलता हूं, जल्दी से कर लो सारे लोग, क्योंकि फिर आपकी क्लास छूट जाएगी वहां पे। सुबह नौ बजे हर रोज, हर रोज सुबह नौ बजे हर रोज क्लास होती है, सुबह नौ बजे। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हर रोज सुबह नौ बजे इस क्लास को आपको अटेंड करना है, ठीक है। कर लो जल्दी से। एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस वहीं पे पढ़ा रहा हूं, यहां नहीं पढ़ाऊंगा। डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी स्टडी गाइड पे पढ़ाऊंगा, यहां नहीं पढ़ाऊंगा। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी वहीं पे पढ़ाऊंगा, कंडीशनल सेंटेंस भी स्टडी गाइड पे पढ़ाऊंगा सुबह नौ बजे। तो सुबह नौ बजे आप स्टडी गाइड पे क्लास देखिए, ठीक है। और wifistudy जिस पर अभी आप देख रहे हो यहां पे दोपहर दो बजे, ये तो आप जानते ही हो, ठीक है। चलो कर लो सारे लोग जल्दी से। चैनल पे इक्कीस हजार बच्चे लगभग जुड़ चुके हैं और हम सभी को मिलके इस इक्कीस हजार को तुरंत एक लाख पहुंचाना है। कर लो सबके सब, कर लो जल्दी से, जल्दी करो। चालीस बचे हुए हैं इक्कीस हजार होने में, मात्र चालीस, चालीस बच्चे सब्सक्राइब कर देंगे, इक्कीस हजार हो जाएगा। चलो करके आ जाओ, जल्दी से आ जाओ सबके सब तुरंत बच्चों। मात्र चालीस बच्चे, सैंतीस बच्चे, इक्कीस हजार होने में ओनली थर्टी सेवन। जल्दी से सब्सक्राइब करके आ जाओ सभी तुरंत सारे बच्चे। लिंक कमेंट में ऊपर देखो पिन करवा दिया है स्टडी, स्टडी गाइड का, बस लिंक पर क्लिक करो, चैनल खुल जाएगा।
लाइट नहीं है आज हमारे यहाँ सुबह। इस समय दरअसल दशहरा की वजह से शहर की लाइट्स काट दी जाती है बहुत ज्यादा, तो दिक्कत है थोड़ा सा दशहरा की वजह। जब तक दशहरा नहीं हो जाएगा तब तक ये रहेगा ही रहेगा। ठीक है, कर दिया। एरर कैसे फाइंड करें सिखा देंगे, पहले फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, फिर एरर भी सिखा देंगे। आप दिमाग बिल्कुल ना लगाओ, जो जिस सीक्वेंस में पढ़ा रहा हूं, अगर आपने इस सीक्वेंस को अगले तीन चार महीने फॉलो कर लिया, इंग्लिश आपको आ जाएगी। ईमानदारी से कसम खा लो कि हम कभी भी नागा नहीं करेंगे, टाइम पे इन दो क्लासेस का हिस्सा बनेंगे। सीख जाओगे और नागा करोगे, घूमोगे, टहलोगे, यूट्यूब पे करना क्या है, दस हजार टीचर्स इंग्लिश पढ़ा रहे होंगे, कहीं ना कहीं खोजते रहोगे रोज रोज एक नए टीचर, तो फिर सीख चुके इंग्लिश आप। किसी को भी पकड़ लीजिए, मैं ये नहीं कहता आप मुझसे ही पढ़ लो, आपको जिनका पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है उनको चुनो, बस उनसे पढ़ो। कोई इस टॉपिक में डाउट आता है तो उनसे पूछो, ये नहीं कि टीचर बदल दो, ऐसा मत करना कभी भी, नहीं तो फिर हो गया, पढ़ चुके हैं आप। ठीक है, चलो ओके। सो हम लोगों ने यहां पे कर लिया, कर दिया सबने, हो गया इक्कीस हजार के नहीं यार? अरे अभी तक नहीं हुआ यार, दैट बाईस बच्चे अभी बचे हुए हैं, कर लेना सभी लोग, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। तो हमारा यहाँ पर पोजीशन के केस में सिंपल पोजीशन हुआ, ज्वाइंट पोजीशन हुआ, separate possession, double possession use नहीं करना है, ये हो गया है, यहां तक हमारा पार्ट हो गया है। इसके बाद आता है, बहुत ज्यादा पार्ट यहाँ पे नहीं, इसके बाद अगला पार्ट आता है कि आपने लिविंग के केस में तो सारे गेम खेल लिए, अब आ जाइए नॉन लिविंग। अगर आपका नॉन लिविंग है मालिक, मालिक अगर आपका नॉन लिविंग है, जैसे कुर्सी के चार पाए टूट गए तो हम क्या लिखेंगे? अगर आप ऐसा लिखते हैं चेयर्स लेग्स आर ब्रोकन, तो ये कहना गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि मालिक चेयर जिसकी टांगे टूटी वो सजीव नहीं निर्जीव है, और उस केस में आप एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाएंगे बल्कि केवल ऑफ से बनाएंगे। द लेग्स ऑफ, ये एल है, the legs of chair, the legs of chair, the legs of chair are broken, ठीक है ना। सो गाइस यहां पे ध्यान रखें, ऐसे केस में नॉन लिविंग के केस में केवल एपोस्ट्रोफी एस से बनाइए, बस। नॉन लिविंग के केस में केवल एपोस्ट्रोफी एस से बनाइए, ठीक है, समझ गए, बहुत अच्छे। इसके बाद एक पॉइंट, एक पार्ट आता है, किसी भी देश के नाम के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। सुनो, करते चलो, देश के नाम, देश के नाम या किसी भी जगह के नाम के साथ, जैसे आपने कहा इंडियाज हिस्ट्री, इंडियाज हिस्ट्री, इंडिया की हिस्ट्री, हाँ, पाकिस्तान फ्यूचर, तो पाकिस्तान का भविष्य, ऐसे करके आप किसी भी देश के नाम के साथ एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। लिखते चलिए सभी लोग, देश के नाम के साथ आप एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। कभी-कभी कोई नाम लिखा हुआ है और कोई noun लिखा हुआ है वो काफी बड़ा सा है। जैसे मान लीजिए अब्दुल कलाम जी का नाम था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इसका पूरा नाम लिखते हैं अगर तो डॉक्टर एपीजे यानी अब्दुल पाकिर जेनुइल अब्दुल कलाम। कितना बड़ा नाम है, अब्दुल पाकिर जेनुइल अब्दुल कलाम। पांच ये और एक डॉक्टर शब्द, टोटल छह अक्षरों से बना हुआ था उनका अकेला नाम। ऐसा ही बहुत टाइप की चीजों के नाम आते हैं। अगर कोई noun एक से ज्यादा शब्द का बना हुआ है कोई बात नहीं, एपोस्ट्रोफी एस हमेशा सबसे अंतिम में लगेगा, बस ये याद रखना। जैसे मेरा नाम है संदीप कुमार केसरवानी, तीन अक्षर से बना हुआ है संदीप कुमार। अब अगर आपको मेरा कोई चीज बताना है कि मैं इसका मालिक हूं तो बेटा एपोस्ट्रोफी एस ना संदीप के साथ लगेगा ना कुमार के साथ, केवल केसरवानी के साथ लगेगा। सबसे अंतिम में एपोस्ट्रोफी एस लगाना है आपको, बस इस बात का ध्यान रखें, कभी मिस्टेक आप ना करें इसमें, ठीक है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट एपोस्ट्रोफी एस का आता है कंपैरिजन के केस में, खास तौर पे। जैसे आपने कहा my car is faster than mister Gupta. अब आप इस सेंटेंस में my car is faster than mister Gupta वाले सेंटेंस में इसका अगर ट्रांसलेशन गूगल पे डालोगे तो निकलेगा मेरी कार मिस्टर गुप्ता से तेज है। तो क्या कंपैरिजन मेरी कार को गुप्ता से कर सकते हो क्या? अगर आप अपनी कार हाईवे पे लेके जाओ, अब बगल में गुप्ता जी दौड़े, तो गुप्ता जी क्या क्रिश है क्या यार, ऋतिक रोशन है क्या, उनको क्रिश का रोल मिला क्या गुप्ता जी को, जो सर से भाग जाएंगे कार से भी तेज? नहीं ना। इसका मतलब ये है सेंटेंस में कुछ गलती है। गलती ये है कि वो कहना ये चाह रहा है कि मेरी कार मिस्टर गुप्ता की कार से ज्यादा तेज है, कार कार में कंपैरिजन। ऐसे केस में इधर साइड आप ये पोजीशन जैसा भी लिखना है, my car your car his car, वो लिखो। जो इधर आप नाम लिखते हो ना, इसके साथ आप एपोस्ट्रोफी एस लगाओ, मिस्टर गुप्तास, मिस्टर मेहताज, या किसी का नाम है अरुण तो अरुण, विनोद, ऐसे करके बनाएंगे। तो ये पोजीशन के केस में ही केवल करना और कहीं पर भी मत करना। पोजीशन में एक और एग्जाम में बहुत बार प्रॉब्लम मैंने देखी है, वो है एल्स के केस में। थोड़ा सा एक्सेप्शनल पार्ट है, समझा देता हूं। आपका एल्स का गेम ये है कि अगर आप कहीं पर इंडेफिनिट प्रोनाउंस लिखे हुए देखें, जैसे समवन, एनीवन, everyone, और क्या आता है? Someone, anyone, everyone, no one, no one. फिर बडी के चार, समबडी, एनीबडी, एवरीबडी और नोबडी। ये कुल मिला के आपके कितने हुए? आठ। आठ हुए। रूल कहता है कि अगर आप इनमें से आठ में से किसी भी शब्द को लेकर साथ में एल्स लगा के पोजेशन जोड़ते हैं तो एपोस्ट्रोफी एस इनमें से किसी के साथ मत लगाना, एल्स के साथ लगाना। समझाता हूं एरर कैसे आएगी एग्जाम में। This achievement, this achievement, this achievement goes to, या दिस ट्रॉफी, अचीवमेंट, कुछ भी गोज टू किसी और की achievement, goes to someone else. एक ये हिस्सा बना। जब आप पोजेशन की ही बात नहीं कर रहे हो तो केवल समवन एल्स लिखोगे। लेकिन अगर आप यही सेंटेंस कुछ इस टाइप से बनाएं, my success does not depend on Mister Gupta but somebody, but somebody. अब आप यहां पे लिख रहे हो, समझना लॉजिक, दोनों में अंतर क्या है। पहले नीचे वाला सेंटेंस पढ़ो। My success does not depend on my, my success does not depend on Mister Gupta, यानी मेरी कामयाबी मिस्टर गुप्ता पे डिपेंड नहीं करती बल्कि किसी और पे डिपेंड करती। But somebody else's, but somebody else's मतलब समबडी एल्सेज की समबडी एल्सेज के पर भी डिपेंड कर, डिपेंड करती है। तो आप क्या करो, जब कभी भी आप पोजीशन का गेम खेलो तो उस केस में एपोस्ट्रोफी एस की जरूरत पड़े तो समबडी या जो आठ प्रोनाउंस लिखे थे उनके साथ एल्स लगा हो तो एल्स के साथ लगाइए। कभी भी समबडीज एल्स लिखा हुआ दिख जाए तो वो एरर है। समबडीज, एनीबडीज, नोबडीज, एवरीबडीज, और ये एग्जाम में आ चुका है, इसको तुरंत टिक कर देना, नहीं होता, ठीक है। तो ये एल्स सा साउंड पे खत्म होने के बावजूद भी पूरा एपोस्ट्रोफी एस लेता है। This is its, this is its exceptional part my dear students, ये इसका एक्सेप्शन है, तो हम इसको एज इट इज ही ऐसे ही यहाँ पे रखते हैं दिमाग में, ठीक है? आया समझ में? यस और नो? एग्जैक्टली। लिविंग के केस में इंसान तो आते ही हैं, जानवर भी आते हैं, पक्षी भी आते हैं। कुत्ते की पूंछ डॉग्स टेल, चिड़िए के पंख बर्ड्स फेदर। समझ रहे हैं आप? एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं क्योंकि मैंने लिविंग बोला है, मैंने ये नहीं कहा कि इंसान होने चाहिए या कौन होना चाहिए, मैंने लिविंग कहा है और लिविंग में इंसान, जानवर और पक्षी तीनों आते हैं, तो तीनों के साथ आप एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे वेर एवर नीडेड गाइस। ये बात हमेशा ध्यान रखें। तो पजेशन का जो केस है इतने पे ही खत्म होता है। अब ये जितना भी आपने किया है इस पर हमें अब प्रैक्टिस करने की जरूरत है। तैयार हैं? जितना पढ़ाया है इतने में I hope अब कोई कंफ्यूजन नहीं होगी आप लोगों को। क्यों भाइयों, कंफ्यूजन तो नहीं होगी ना? तो प्रैक्टिस शुरू किया जाए कुछ बढ़िया नए सवालों के साथ। बोलिए जैसा आप कहिए भाई, कुछ बढ़िया नए सवालों के साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो आ जाइए मेरे भाइयों, एक पॉइंट और ले लीजिए लास्ट में। ये कुछ कंपाउंड nouns हैं जिनके साथ एपोस्ट्रोफी एस नहीं लगाते, ये एज इट इज रहते हैं। इसका फोटो खींच लीजिए और इसको बीच बीच में पढ़ लीजिएगा, ठीक है? इसको फोटो खींच लीजिए और बीच बीच में पढ़ लीजिएगा। सारे लोग कंपाउंड nouns हैं, इनमें मत लगाना weight, weights lifting, coals mining, waters नहीं करना, जैसा लिखा है सेम टू सेम ऐसे ही रहता है। इनमें एपोस्ट्रोफी एस लगेगा तो एरर होगी वो, ठीक ठीक है बच्चों, तो ये पार्ट यहां पे हो गया। अब इसके बाद आता है दोस्तों एक्सरसाइज का पार्ट। सो चलिए कुछ क्वेश्चंस निपटाते हैं, बहुत मजा आएगा। सवाल है, there were some protest mainly from the Indian diaspora and yoga buffs over what is allegedly a case of cultural misproportion. Come on, come on everybody, speed से। आपको याद होगा कि मैंने बताया है कि बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जैसे फ्यू हो गया, वेरियस हो गया, हाँ फ्यू हो गया, वेरियस हो गया, मेनी हो गया, सर्टेन हो गया, अ नंबर ऑफ हो गया, एटसेट्रा। और एक और ले लीजिए, दैट इज सम। अगर आप इन शब्दों के बाद ऑब्वियसली काउंटेबल noun आता है and which is plural, plural countable noun का इस्तेमाल किया जाता है इनके बाद, राइट। देयर आर सम लिखा आपने and after some you have written protest.
Rule says to use plural noun after some, certain, many, various and few, different. इन शब्दों के बाद प्लूरल noun लिखना है। And here you have only protest after some. Protest is singular, it should be protest. So तो एरर आपके इसी ए पार्ट में है। प्लूरल noun प्रोटेस्ट होना चाहिए, प्लूरल noun प्रोटेस्ट होना चाहिए। पहले सवाल का सही और सटीक जवाब है protests. Over here my dear students, इसको प्रोटेस्ट कर लीजिए। सवाल नंबर दो करिए, कुछ आपको टाइम देता हूं, करिए इसको स्पीड से। सवाल है अ माइलेनियम लेटर, एक माइलेनियम के बाद the seventh saviour's name, the seventh saviour name has morphed into a globally recognizable brand. The declaration of International Yoga Day by the United Nations topped that trend. That's very simple. ये समय है अ माइलेनियम लेटर, इसके पश्चात द सेवेंट सेवियर का नाम, इसका नाम हैज मॉर्फ्ड, इसका नाम, जैसे आपने कहा संदीप सर का नाम, संदीप सर्स नेम, रोहन का नाम, रोहन्स नेम, आकाश का नाम, आकाश नेम, तो ठीक उसी प्रकार से सेवेंट सेवियर का नाम, seventh saviour's name. Where is possession, जब जरूरत है तो लगा क्यों नहीं रहे, तो यहाँ पे अपोस्ट्रोफी एस होना चाहिए। Seventh saviour's name is correct. थोड़ा आज क्वेश्चन ये वाला हाई लेवल हो गया, मैं कुछ आसान वाले खोल देता हूं, रुको, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, थोड़ा रुक जाओ। ओके ओके ऑलराइट, पांच क्वेश्चन कल निपटाए थे, आसान वाले कर लेते, चलो छठे से शुरू करो। पांच क्वेश्चन बस इसको निपटाने, बस हो गया, ज्यादा नहीं है भाई, कर सकते हैं आप, मुझे यकीन है आप सब कर सकते हैं। शुरू हो जाओ, शुरू हो जाओ जल्दी से। क्वेश्चन है that is not my handwriting, वो मेरी हैंडराइटिंग नहीं है। And it is not my sign, I have been framed, मुझे फंसाया गया, ये मेरी साइन नहीं है। That is not my handwriting, that singular is not my handwriting, सही है यहां तक। और इट इज नॉट, यह नहीं है, माय साइन, मेरा साइन। आपको पता है कि एस आई जी एन जो है ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में मेन ऑफ की फर्स्ट फॉर्म है, और इसका noun फॉर्म होता है सिग्नेचर, इसका noun फॉर्म होता है सिग्नेचर।
आप मुझे बताओ, यहाँ पे आपने लिखा it is not my, after my you are using, तो माय क्या है? एक possessive adjective, and possessive adjective takes a noun after it, my dear student, then why not noun, why signature, why not noun signature, why sign? That's wrong part. So गलती आपकी sign में है. You cannot use sign over here. You will have to use noun form of that word, that is signature. So and it is not my signature, I have been framed, मुझे फंसाया गया है. Signature कीजिए. Next question. They advise you to put these items in your whole luggage to minimize delays. That's very simple. Come on everybody, hurry up. आपके ये सब प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चंस हैं जो भी करा रहा हूं मैं। Exactly, they advise you, advise, advise, S लगा होता है तो वर्ब है, सी लगा होता है तो noun है। तो दे एडवाइज यू, वो तुम्हें एडवाइज करते हैं to put these items in your hold luggages, hold luggages, luggages, luggage. You know it well. We cannot use luggages, my dear student. Like luggages, poetries, sceneries जैसे शब्द नहीं होते। सही फॉर्म है luggage, poetry, scenery, information. So luggages कहना गलत है, ये केवल लगेज ही होना चाहिए। आठवें सवाल पे आइए, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up everybody. सवाल नंबर आठ, क्विकली, स्पीड से, स्पीड से। There is only one people who can define success in your life and that is you. और वो आप हो। केवल एक आदमी इस दुनिया में जो सक्सेस को तुम्हारी लाइफ में डिफाइन कर सकता है, and that is you. That's true. There is only, there is only one, और वन के बाद क्या लिख दिया? Let me tell you, P E O P L E, ये एक प्लूरल noun होता है और आपने एक प्लूरल noun वन के बाद लिख दिया। अगर वन के बाद ही लिखना है तो इसका सिंगुलर noun लिखिए, दैट इज पर्सन। सो मेरे भाइयों ये गलत है क्योंकि आप अकेले की बात हो रही है, इसलिए ओनली वन पर्सन होना चाहिए था पीपल की जगह पे। नाइन्थ पे news and current affair programs are the television equivalent of newspapers. Come on everybody, hurry up. Abhishek, Ritu, Damini, Kumudini, जल्दी जल्दी, अक्षया, स्पीड से।
या न्यूज एंड Current Affairs, ये भी वर्ड तो गलत लिखा था। Current Affairs सही नाम होता है, Current Affair नहीं। रोज देखते हैं आप करिए शो, तब भी गलत कर जाएँगे क्या? चलो Current Affairs कर लेना। Last question, after this question हम लोग सेशन को एंड करेंगे, आपको इंफॉर्मेशन देते हुए कि मेरी आगे दूसरी जो क्लास होती है वो कहाँ पे होती है। Thank you Ashish, thank you बेटा। सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज। इट इज अनक्लियर, ये बिल्कुल भी साफ नहीं है। हाउ टू मिटिगेट, कैसे मिटिगेट करें the effects of tourism on the island पे। हाँ, मिटिगेट मतलब घटाएँ, कैसे घटाएँ आइलैंड पे टूरिज्म का प्रभाव। अरे बच्चों, it is unclear how to mitigate, फिर आपने आर्टिकल दा लिखा। द आर्टिकल किसके पहले आता है? Noun के पहले। थोड़ा सा ध्यान से देखो, यहाँ पे आपने अफेक्ट्स लिखा हुआ है, A double F E C T, जो ए से बनता है वो वर्ब होता है, और E double F E C T जो ई से बनता है वो noun होता है। तो आपको यहाँ पे आर्टिकल दा के बाद क्या चाहिए? Noun, अर्थात ये अफेक्ट्स नहीं बल्कि इफेक्ट्स चाहिए था। तो मिस्टेक है आपके ऑप्शन बी में, अफेक्ट्स हटा के इफेक्ट्स लगा दो, बाकी ठीक है। गॉट इट एवरीबॉडी? तो इस टाइप से आपका ये बन गया पूरा का पूरा पार्ट। उम्मीद करता हूं आप सबको पसंद आया होगा। जिस क्लास को आपने अभी देखा, ये क्लास हर रोज होती है, तो हर रोज इस क्लास का पार्ट बनिए। आगे की क्लास में हम आपके लिए कुछ नया क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस करा देंगे, मजा बहुत आएगा आप सभी को, ठीक है ना दोस्तों। आपके English में पूरे 30 टॉपिक्स हैं। 30 टॉपिक्स में 16 टॉपिक्स ग्रामर के हैं और 14 टॉपिक्स आपके प्रैक्टिस वाले। इन 16 में से मैं आपको इस wifistudy पे केवल 8 पढ़ाऊँगा और ये 8 टॉपिक पढ़ाऊँगा स्टडी गाइड चैनल पे। तो ये स्टडी गाइड का यूट्यूब चैनल कमेंट में ऊपर देखो, सबसे ऊपर वहाँ पे पिन करा हुआ है wifistudy के नाम से, सब्सक्राइब स्टडी गाइड लिखा है ना, उसको तुरंत क्लिक करो। तुरंत क्लिक करोगे चैनल खुलेगा। जैसे ही चैनल खुलेगा कुछ ऐसा दिखेगा। तो आप क्या करना, स्टडी गाइड चैनल पे सब्सक्राइब किए, लाल वाली बटन दबाना। जैसे ही ये दबाओगे एक घंटी जैसा बगल में बन जाएगा, उसको दबाना। जैसे ही वो दबाओगे ऐसे ऑल लिख के आ जाएगा, बस वो ऑल पे क्लिक करना है। सब्सक्राइब, फिर घंटी, फिर ऑल, इतना कर लोगे तो ये जो क्लासेस हुई हैं इनको देखने को मिलेगा। और रोज 9 बजे सुबह, रात नहीं भाई, सुबह रोज 9 बजे, पहले ये आती फिर 2 बजे वाले आते। यहाँ से देखना शुरू करना भाई, पढ़ना आज से शुरू करें, यहाँ से शुरू करना ये, फिर question tag, sentence, tense, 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 फिर उसके बाद एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, फिर और भी हैं क्लासेस। तो ये जरूर देखना, यहाँ से आपको पूरा नॉलेज मिलेगा। और ये 2 बजे वाली 8 टॉपिक ग्रामर के यहाँ पढ़ाऊँगा, 8 टॉपिक wifistudy। तुरंत सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबा ले तो वो देखो वहाँ पे लगा हुआ है, कमेंट बॉक्स में ऊपर जाके देखो टॉप पे कमेंट बॉक्स जहाँ पे चल रहा है, जहाँ पे आप कमेंट्स लिख रहे हो, सब्सक्राइब करना, फिर ऐसे बेल आइकन दबाना, फिर ऐसे ऑल पे क्लिक। आज की इतनी क्लासेस है, एक साढ़े तीन बजे का एक अगला शो है, मिलता हूं आप सभी से साढ़े तीन बजे। ये पेड बैच ले लो यार कोर्स, क्योंकि पेड बैच लेने पर आपको English के साथ maths, reasoning, GS, computer, tier one, tier two, all subjects मिलेगा। आज नहीं लोगे, बाद में लेने का मन किया, ढाई हजार डुबाएंगे आप। आज ले लेंगे नौ हजार का कोर्स छह हजार रुपए मिल जाएगा। तो मौका अच्छा है, तीस परसेंट का डिस्काउंट है, ऑफर का आज अंतिम दिन है और बज चुके हैं तीन और बारह बजे तक का समय, नौ तीन बारह होता है ना, तो नौ घंटे बचे हुए मात्र। संदीप बारह कोड पर तीस परसेंट छूट है आज, आज ज्वाइन कर लीजिए, चाहे जो Exam का कोर्स खरीदिए। प्ले स्टोर पे जाइए, Unacademy लर्नर ऐप इंस्टॉल कीजिए, लॉग इन करिए, संदीप बारह, मतलब जो भी गोल आपको चाहिए, SSC वाला चाहिए तो SSC Exam नॉन टेक्निकल पूरा नाम, या जो भी चाहिए, संदीप बारह लिख के अप्लाई करो, चौबीस महीना बारह महीना जो भी चाहिए सेलेक्ट करके पेमेंट करो, दैट्स इट। तो ये है पूरा पार्ट। अच्छा लगा लाइक शेयर कर दीजिएगा प्लीज सेशन को, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए स्टडी गाइड यूट्यूब चैनल पे भी, ठीक है। चलो अभी इस सेशन को यहीं पे स्टॉप करते हैं और मिलते हैं अगले शो में साढ़े तीन बजे। Thank you very much guys, thank you, bye.